सपने में पायल का खोना कैसा होता है, सपने में पायल का टूटना कैसा होता है, आज के वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट के माध्यम से पूछ भी सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब आपको दिया जा सके। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, स्वप्न विज्ञान के अनुसार हर सपने का कुछ ना कुछ मतलब अवश्य होता है। वहीं अब बात कर लेते हैं, सपने में अगर आप पायल देखती हैं तो ये शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आपके जीवन में समृद्धि आ सकती है। वहीं अगर आप सपने में पायल खरीदते हुए अपने आप को देखती हैं तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपके आय के स्रोत बढ़ेंगे। अगर आप एक हाउस वाइफ हैं तो निश्चित ही तौर पर आपके पति या पिता के माध्यम से आपको जो है उपहार स्वरूप धन की प्राप्ति हो सकती है, जिससे आप अपने मनमर्जी से खर्च भी कर सकती हैं। वहीं अगर आप सपने में पायल स्वयं पहनती हुई देखती हैं और आप अविवाहित हैं तो इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में आपका विवाह का योग बन सकता है। अगर आपकी सपने में पायल खो जाती है, टूट जाती है तो ये अशुभ होता है। इसका मतलब होता है कि निश्चित ही आने वाले समय में आपको तनाव का सामना करना पड़ सकता है। नौकरी वगैरह करती हैं तो उसमें आप संकट का सामना करेंगी। इसके अलावा आप अगर व्यापार वगैरह में निश्चित हैं तो उसमें भी आपको लॉसेस का सामना करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर एक हाउस वाइफ हैं तो आपके घर में, आपके जीवन में थोड़ी तनावपूर्ण स्थिति आ सकती है। आपके माध्यम से कोई नुकसान हो सकता है जिसका खामियाजा आपको मानसिक तौर पर भुगतना पड़ सकता है, मानसिक प्रताड़ना आपको झेलनी पड़ सकती है। यह सपना इस बात की ओर संकेत करता है। वहीं अगर आप सपने में पायल खोई हुई पाती हैं तो ये अच्छा सपना होता है। इसका मतलब होता है कि निश्चित ही आने वाले समय में आपके जीवन में जो भी घटनाएँ घटी हैं उनका फ़ायदा आपको जो है सकारात्मक रूप से प्राप्त हो जाएगा। उम्मीद करते हैं जानकारी पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।